Welcomes to Teacher's Journey. अगर आप इस channel पर न्यू हैं तो subscribe कर लीजिए ताकि आपकी कोई वीडियो मिस ना होए। Let start now. Education की एजु what is education, education क्या होती है? जब हमारे पास ऐसा कोई क्वेश्चन आता है तो सबसे पहले हमें उसकी मीनिंग बताना है कि ये जो वर्ड education है ये आया कहाँ से है और इसकी मीनिंग क्या है। तब उसके बाद हमें मीनिंग के बाद डेफिनेशन पे आना है। डेफिनेशन के बाद हमें फिर उसके अपनी साइड से जो भी हम एक्सप्लेन कर सकते हैं उन डेफिनेशन को उनको करना है। तो हम देख लेते हैं meaning of education. Meaning of education क्या है? Education is a word of English, it derive from educatum. कि जो education है वो इंग्लिश का वर्ड है और ये ड्राइव का किस वर्ड से हुआ है? Educatum. Educatum is a Latin word. ये कह रहे हैं कि जो हमारा एडुकेटम है ये, ये एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब क्या है? जिसका मतलब हमने education कर दिया। अब तो ये दो वर्ड से मिलकर बना है, ई और डुको। जब हम इस लैटिन वर्ड को तोड़ते हैं तो टू में टूटता है, ई एंड डुको। ई मीन्स तो हो जाता है हमारा इंटरनल पावर या फिर इनर्ट पावर। इनर्ट पावर कहते हैं जो हमारी एक अंदर से, एक अंदर की पावर होती है, हमारी एक कोई शक्ति ऐसी जो इंसान के अंदर होती है, हर इंसान में वो अलग-अलग होती है। दूसरा है हमारा duco means to bring out from inside, कि अंदर से वो जो पावर है वो निकालनी है। तो education का काम क्या है? education का काम है यहाँ पर, education का काम ही यह होता है कि जो बच्चे की इनर्ट पावर होती है उसे पता नहीं होता कुछ, उसमें एक ऐसी शक्ति होती है वो टीचर को बाहर निकालनी होती है, उस फील्ड में उस बच्चे को आगे ग्रो कराना होता है जो उसकी इनर्ट पावर होती है जो जन्म से होती है। अब ये है education से टू अलग वर्ड है जो यूज़ किए गए हैं हमारे education फील्ड में। Two other word also use in education, ये भी लैटिन वर्ड है, एडुकेयर और एडुशेयर। यहाँ से केयर से याद रखना कि to nourish, to bring up, to raise. ये education के फील्ड में यूज़ हुए हैं टू लैटिन वर्ड कि एडुकेयर का मतलब होता है टू नॉरिश, मतलब जैसे न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना या फिर किसी चीज़ को निकालना या किसी चीज़ को ग्रो करना। तो हम यहाँ पे किस चीज़ को ग्रो कर रहे हैं कि जो बच्चे की कोई एबिलिटी, कोई पावर है। अब आता है educare, to lead out, to draw out, किसी चीज़ को घसीट के बाहर निकालना, जो उसके अंदर का गुण है उसको बाहर लेकर आना।
Education to train act of learning और टीचिंग। education क्या है? किसी को ट्रेन करना। हम जैसे जब भी कोई एजुकेट, education लेता है या एजुकेटेड बंदा होता है तो उसको क्या करते हैं हम एक तरह से ट्रेन करते हैं कि उस education में हमारा ऑल ओवर डेवलपमेंट आ जाता है कि किस तरह उठते हैं, किस तरह बात करते हैं, हमारे चलने फिरने सारा तरीका क्या है ये education में आ जाता है। तो इसलिए कहा है कि टू ट्रेन, किसी को ट्रेन करना भी क्या education है। Education can be narrow और वाइडर। education नैरो और वाइडर हो सकती है। अगर हम एक ही फील्ड में education की बात करें तो वो नैरो है। Narrow education is a formal education. जो हमारी नैरो education होती है वो फॉर्मल education होती है। अब हम यहाँ पे इसकी फुल फॉर्म देख लेते हैं। education की full form expert, discipline, useful, creativity, awareness, truth, intelligence, obedient, nobility. ये इसकी फुल फॉर्म है। हमें अलग-अलग बुक में ये अलग-अलग फुल फॉर्म्स मिल सकती है। तो ये हमें जब अपना आंसर करेंगे तो हमें चाहिए कि वो आंसर हमारा यहाँ पे जो b.ed कोर्स होता है उसमें हमारा लिमिट भी देखा जाता है कि पेपर कितना पेपर फिल किया। हमारा एक क्वेश्चन अगर 15 मार्क्स में आया, मान लिया 15 मार्क्स में आया, तो कम से कम इसके लिए 6 पेज तो हमें फिल करने होंगे। तो इसलिए फुल फॉर्म, मीनिंग, नेचर, ये सारी चीज़ें उसमें ऐड कर देनी है। अब हमारा है Definition of education, educations की डेफिनेशन। तो हमें education की डिफाइन में ये इस तरह करना है कि education लिखने के बाद इन्वर्टेड कोमा लगाना है और इन्वर्टेड कोमा के बाद जिसने वो डिफाइन दी है उसका नाम, और जो वर्ड्स हमारे डिफाइन के रहते हैं वो एज it is रहते हैं, कुछ भी हमें अपनी साइड से आगे पीछे या ऊपर नीचे नहीं करना है। तो define first, life is education and education is a life, ये लॉक ने दी थी। Education is a process which bring to light the inherent quality. इसमें देखो वही जो हमने education पढ़ा था कि education क्या है, कि एक वो प्रोसेस है, वो क्रिया है जो bring light to the inherent quality, मतलब जो हमारे अंदर क्वालिटी पहले से होती है उसको क्या और चमकाती है, एंड पावर जो बच्चे की इनर पावर है उसको बाहर निकालना है, फ्रोबेल ने दी थी है।
When education work on a noble mind, it draw out to view every latent virtue and perfection. Addition. हमें डेफिनेशन में ज़्यादा कुछ नहीं करना है, इनको बस एज it is याद कर लेना है। एजु जो डेफिनेशन होती है वो रटने वाली चीज़ होती है। कम से कम पेपर में हमें फाइव डिफाइन तो लिखनी है, किसी भी जिस जो भी हमसे टॉपिक पूछेगा उससे रिलेटेड उसकी defines. Education is a natural process, harmonious and progressive development of man innate power, Pestalozzi ने कहा था ये। अब दूसरी education की एक डिफाइन और, education is a development in the individual of all perfection of which he is capable. तो डिफाइन क्या होती है, जिस साइंटिस्ट को जो समझ में आया कि हाँ education ये होती है कि किसी की को परफेक्ट कर देना education है, किसी की इनेट पावर को निकाल लेना education है, तो इन साइकोलॉजिस्ट ने अपने अपने हिसाब से education की डिफाइन दी। लास्ट में हमें इसीलिए इनकी डिफाइन लिखने के बाद पेपर में हमें अपने भी थॉट लिखने के हमारे लिए education क्या है। एडवर्ड थ्रिंग ने देखो कितना अच्छा बोला कि education क्या है, कि ट्रांसमिशन है। Education is a transmission of life by the living to the living. Education is a human development process, it is a control environment. तो यहाँ पे कम से कम दस डिफाइन देख लेते हैं जो पेपर में हमें इसकी पांच लिखनी है। Education is a process of physical, mental, intellectual development. तो हमें ये बात याद रखनी है, जो वर्ड जिसने बोले हैं उसी साइकोलॉजिस्ट का नाम लिखना है, वरना हमारा ये पूरा गलत हो जाता है। फिर दूसरा है, education is a process in which and by which the knowledge, character and behaviour of the young are shaped and modelled. Education, character and behaviour, तो किस किस पे इफेक्ट डालना, हमारी नॉलेज पर, हमारी नॉलेज पे हो गया इफेक्ट, और हमारे करेक्टर पर, नॉलेज पर, करेक्टर पर और बिहेवियर पर। Education is a process in which and by which the the knowledge, character and behaviour of a young are shaped and modelled. तो यहाँ पे हमारा हमने दो पढ़ लिया। अब लास्ट एक टॉपिक हम यहाँ पे एम भी देखते चले गए। तो Aim of education में पहले तो ये डिफाइन आ गई जो हम लर्न कर लेंगे इसको, और अब इसकी मीनिंग देख लेते हैं नीचे। An aim is a predetermined goal which stimulate human activity to achieve it.
मतलब एम जो है हमारा प्री डिटरमाइन है, गोल है, जो ह्यूमन को एक्टिविटी को बताता है कि अब हमें ये करनी है, ये करनी है अपने गोल को अचीव करने के लिए। जब भी हमारा कोई गोल होता है, कोई लक्ष्य होता है कि हमें यहाँ तक पहुँचना है, तो उससे पहले कुछ स्टेप होते हैं कि ये करना है, फिर ये, फिर ये, फिर ये। तो वो स्टेप जो है हमारा एम बताता है हमें कि हमें ये ये स्टेप अपने करने हैं। तो इसीलिए बोला कि पहले से ही डिटरमाइन कर लेते हैं हम अपना ये। An aim is a pre determine, कि पहले ही डिटरमाइन कर लिया goal which stimulate human activity to achieve it. Aim are an integrate integrate part of the fabric of a educative process. Without philosophy an educator could not have aim. मतलब बिना फिलोसोफर फिलोसॉफी के किसी education वाले की कोई क्या एम नहीं हो सकती। He could not have a practical philosophy, या फिर वो प्रैक्टिकल फिलोसॉफी नहीं हो सकती। तो अब हमें हमने आज education की मीनिंग, एजुकेशन डिफाइन और education हमने उसमें कर लिया है एम। अब हमारे पास नेचर बचता है उसका, और फिर आगे देखते हैं।